एलो गाईस तो कैसो आप सभी लोग एंड गाईस आई होप आप लोग सभी बढ़िया होगे तो वाई आप सबका स्वागत है हमारी आज किस न्यू वीडियो में तो फाइलली आप लोग लिए एक न्यू बस मोड लेकर आ चुके हैं जो कि गाईस हमारा स्केनिया बस मोड होन चाती है वह आगे आप लोगो बताऊंगा कौन सी कौन सी इसके ने उससे पहले गाईस इस मोड का रिव्यू कर लेते हैं तो चलिए गाईस आई होप आप लोगो यह वी मोड काफिता पसंद आने वाला है तो अब इस एगर लाइक कर देना चैनल परने हो तो आप लोगो इस बस मोड के अंदर देंगेनों को मिल जाता है और कैस आप लोग इसके टैर चेकाउट कर सकते हैं इसका कस्टम से बहुत ही ज़այ बढ़ी ह Goldman के सा इसके इंडर के साथ आप लोगो पीछे का विवी देखने को मिलन जाती है जो की काफी ज़ादा इसको रियल इस स्क्रीन के अदर आप लोगों को पीछे का व्यू देखन को मिल जा रहा है तो आप लोगों को इससे पता चल जाता है कि वेहकल पीछे आ रहा है या नहीं आ रहा है या फिर आप लोग पार्किंग के टाइम इस केमरे मोड को यूज कर सकते हो भाई इसका steering देख सकते हो भाई कितना मज़ेदार है एकदम यार realistic feeling दे रहा है और Scania का logo आप लोगों को देखने को मिल जाता है इसके steering के उपर और meter की बात करें तो भाई meter के अंदर आप लोगों को fuel वगेरा and indicator दोनों देखने को मिल जाते हैं and light का option भी देखने को मिल जाता है और fully work भाई इसका meter करता है और इसके अंदर आप लोगों को इसकी speed वगेरा भी देखने को मिल जाती है guys इस बसके अंदर आप लोगों को जो है 3 animation देखने को मिल जाते है and first वाले animation से आप लोगो बता दूँ क्या होता है तो जैसे हम इस first वाले animation पे click कर देते हैं तो भाई इसके जो driver वाली खिड़की है वो open हो जाती है and इसके पीछे एक और खिड़की है वो देख सकते हो वो भी यहाँ पे open हो जाती है गाईस और गाईस जो दूसरे नमबर पे animation देगने को मिलता है जैसे हम दूसरे नमबर पे animation पे click करते हैं तो यह जो हमारी bus का suspension है भाई वो नीचे हो जाता है और फिर से click करते हैं तो यह suspension उपर उड़ जाता है तो इस तरीके से यह हमारा दूसरे वाले animation वर्क करता है और बात करते हैं भई तीषरे वाले animation की तो तीषरे वाले animation पे आप लोग जैसे click करते हो तो इस bus के जो रूफ हैं परदे हैं वो भाई अपने आप हट जाते हैं और आप लोगो देग सकते हो अंदर का view देखिन को मिल जाता है गैस अगर बात करें इसके ग्राफिक की तो ग्राफिक भी आप लोगो इस बस मोड का काफ़ ज़्यादा रियल स्टिक देहिन को मिल जाता है यह जो इसका स्टेरिंग कंट्रोल है भाई कसम से बहुत ज़्यादा बढ़ी है ग्राफिक देख सकते हो कितनी आसानी से यह कंट्रोल हो जाता है काफी ज़्यादा स्मूथली है यह चलाने में एंड मज़ा आजाता है भाई इसको चलाने के बाद तो चलिए भाई अभी आप लोगो बताते हैं इसको कैसे डाउनलोड करना है और इसका पासवर्ड आप लोगो कहां पे मिलेगा तो वीडियो को एंड तक देखिए और उसके बाद माब बता देता हूँ आप लोगो डाउनलोड करके दिखा देता हूँ तो चलिए भी चलते हैं हम इसको डाउनलोड करने के लिए आप लोगो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है वहाँ पे आप लोगो एक डाउनलोड लिंक मिलेगा उस पे क्लिक करोगे तो वेबसाइट ओपन हो जाएगा वेबसाइट ओपन होगा तो वहाँ पे एक डाउनलोड लिंक और मिलेगा उस डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करोगे तो एक वीडियो ओपन हो जाएगा तो गाईस इस मोड को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके पासवर्ड की निचे आने के बात यहाँ पे आप लोगो इसका लिंक मिल जाएगा ठीक है scan या बस mode का इसके नीचे ही आप लोगों को एक skin का link भी मिल जाएगा ये वाला तो यहां से आप लोगो इन दोनो modes को download कर लेना है आप download करने के बाद guys add कैसे करना है वो भी आप लोगों को बता देता हूँ हाँ तो guys याट सभी फाइल को download करने के बाद आप लोगो अपने phone के अंदर play store को open कर लेना है अब open करने के बाद guys यहां से आप लोगो एक application को install करना है जिसका नाम है जैड़सीवर ठीक है तो यह application open हो चुका है और इसको install कर लेना है उसके बाद यहां से open करते हैं अब open करने के बाद guys यहां पे आप लोगो एक download वाला folder मिलेगा अब इसको open कर लेना है और open करने के बाद guys आप लोगो ने जो file download की है वो इस folder के अंदर आप लोगो देखने को मिलेंगी तो अब हम उन file को extract कर लेते हैं तो यहां आप लोगो देखने को मिल जाएगी जो हमने download की है first वाली जो है यह हमारा mode file है और दूसरा जो हमारा skin और library है ठीक है तो सबसे पहले हम guys यार इस mode वाले file को extract कर लेंगे उसके लिए आप लोगो इसके उपर एक बार press करने है अब यहां पर प्रेस करने के बाद भाई extract here का option आएगा तो इसके उपर click करना है अब यहां पर click करोगे तो भाई यहां पर यह password मांगेगा तो भाई password आप लोगों को मैं बता नहीं सकता क्योंकि यार जिसने भी mode बनाए उसने बहुत ही ज़्यादा महनच करी है तो उसकी वीडियो को आप लोगोंने देख लेना है और वो password आप लोगों को उसी वीडियो में है जहां से आप लोगोंने डाउनलोड किया है तो मैं जल्दी से यहां पर password डाल देता हूँ और password ना बताने के लिए भाई पहले सही तो मैं यहां पर password डाल देता हूँ तो guys password डालने के बाद यहां पर आप लोगोंने OK बटन पर प्रेस कर देना है और उसका बाद guys आपका जो mode extract हो जाएगा और यहां पर आप लोगों को एक new file देखने को मिल जाएगी अब guys हम इसकी skin को extract कर लेते हैं इसकी skin को extract करने के लिए नीचे वाली this skin वाली file के उपर प्रेस करना है यहां पर प्रेस करोगे तो फिर से लिवरी है वो भी एस्टेक्ट हो जाएगी अब गईस तो चलिए गईस अब आप लोगों को बता देता हूं कि इस मोड को कैसे अड़ करने अपने गेम के अंदर तो गेम के अंदर एड करने के लिए हमने जो फाइल को स्टेक्ट किया था उसके बाद हमें यह नूव फाइल म देखने को मिलेगी इसके उपर क्लिक करना है और यहां पर क्लिक करने के बाद गईस यहां पर एक बसीट का फोल्डर देखने को मिलेगा इसको उपन कर लेना है अब इसको उपन करने के बाद भाद भाई मोड का फोल्डर मिलेगा इसको उपन करना है अब यहां पर आप ल जरूर देखीगा और अच्छी लिए लिए लाइक करेंगे तो चलिए अभी गेम को ओपन करते हैं वहीं तो गाईस यार देख सकते हो हमारी गेम यहाँ पर ओपन हो चुगी है अब हमें यहाँ पर आप लोगों ने प्रेस करना है जब तक कि आपका मोड नहीं आजाता ठीक है जो आप लोगों ने अभी एड किया है तो हम यहाँ पर-next पर प्रेस करेंगे और प्रेस करने के बाद यहां पर हमारा simple सा जो मोड़म्ने एड किया हो यहाँ पर देखिन को मिल जाएगा ठीक है तो हम यहाँ यहां पर यूज़ वाल देंगे यहां पे बीच वाले उप्सिन के इंदर click ठीक है इस वाले उप्सिन के क्लिक करेंगे एंड जैसे यहां पर click करोंगे तो उसके बाद यहां पर browse library क्या option आजाएगा यहां पर इस पर आप लोगने क्लिक करना है और यहां पर लोग कोई भी इसको भी स्लेक्ट कर सकते हो या फिर इसको स्लेक्ट कर सकते हो तो हम यहां पर इस वाले को स्लेक्ट करेंगे फाइल मेनेजर को ठीक है तो यहां पर स्लेक्ट करेंगे और उसके बाद यहां पर हम डाउनलोड वाले फोल्ड करेंगे ठीक है तो हम इस ओरेंज वाली स्कीन पर क्लिक कर देते हैं तो आप लोग देखी सकते हो कुछ इस तरी कैसे आप लोग यहां पर स्कीन को मिल जाएगी एंड यह वाली पो मेरे को बहुत ज्यादा पसंद लगी वाई सबसे बैस मेरे को यह लगी और इसके इलावा ए ठीक है मेरे को यह जो स्कीन अच्छी लगी है तो मैं यहां से इसको आभी हम पर्मनेंट इसको स्लेक्ट करेंगे स्लेक्ट करने के लिए यहां पर अप्लाइ का उप्शन मिल जाएगा इस अप्लाइवाले उप्शन पे प्लिक करना है और उसके बाद यहां पर आप लोग दो option देखने को मिलेगे या तो आप लोग add देखके free में add कर सकते हो या फिर अपनी money use करके तो यहाँ पर इसको apply कर सकते हो तो हम यहाँ पर money use करके इसको apply कर लेते हैं और हमारी जो skin अभाई successful यहाँ पर apply हो जाएगी और जो हमारा mode अभाई install हो चुका है यह mode enjoy करिएगा I hope आप लोगो बड़िया ही लगा होगा यार ठीक है enjoy करिएगा and like subscribe भाई रुकना नीचे या भाई जितने भी subscribe कर सको like कर सको भाई कर दो भाई ठीक है